खबरों में आगे बढ़ेंगे। हिमाचल प्रदेश में बाहर से आने वाले लोगों को epass दिखाना जरूरी कर दिया गया है। ऐसे में इस व्यवस्था से मजाक तब उड़ाया जा रहा है जब अमिताभ बच्चन और डोनाल्ड ट्रंप जैसे बड़े नामों को भी बिना वेरिफिकेशन किए epass जारी कर दिए गए, जिसको लेकर हिमाचल प्रदेश की पुलिस हरकत में आई और मामले को दर्ज कर लिया गया। साथ ही आगे की कार्रवाई शुरू कर दी गई है। तो ये खबर आपको बता रहे हैं जहां पर बिना वेरिफिकेशन के epass जारी कर दिया गया है। जी हां, एक तरफ तो प्रशासन बड़े बड़े दावे करती है कि बिना वेरिफिकेशन के बाहर के लोगों को प्रदेश में एंट्री नहीं दी जा रही है। इस बीच ये खबर आपको चौंका देगी कि बिना वेरिफिकेशन के अमिताभ बच्चन और डोनाल्ड ट्रंप के नाम के epass जारी कर दिए गए हैं। तो ये तस्वीर प्रशासन पर एक बड़ा सवाल खड़ा करता है। ये खबर अपने आप में एक बड़ा सवाल है कि किस तरीके से अमिताभ बच्चन और डोनाल्ड ट्रंप के नकली नाम से epass जारी कर दिए गए हैं। तो आपको बता दें कि पूरे मामले पर पुलिस ने संज्ञान भी ले लिया है। वहीं मामले में एफ I R दर्ज कर ली गई है और पुलिस ने तफ्तीश भी शुरू कर दी है। तो शिमला से ये चौंका देने वाली खबर आई है जहां पर अमिताभ बच्चन और डोनाल्ड ट्रंप के नाम से epass जारी हुआ है। वहीं मामला सामने आने के बाद से पुलिस में हड़कंप मचा हुआ है और पुलिस ने पूरे मामले को लेकर एफ I R भी दर्ज कर ली है और तफ्तीश शुरू हो गई है। तो ये epass को लेकर बड़ा खिलवाड़ चल रहा है। अब इसमें जांच के बाद पता चलेगा कि आखिर गड़बड़ी कहां की जा रही है और किसके मिलीभगत से ये पूरी साजिश रची गई है।